आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किसमें ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में ये निफ्टी-फिफ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब लोइस पॉइंट पे मार्केट थी तब 23 मार्थ 2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था और करन्ट प्राइस है और इंडेक्स है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक, लंबी एउदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए दो, जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 3. जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 4. हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं यानि कि पहले 3 पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1.1.2014 को 1 लाग रुपे इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1.01.2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करण शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है 1.1.2014 के दिन 1 लाग रुपे निफ्टी 50 शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और करण Nifty 50 इन्वेस्टमन की वेल्यू है Nifty में एप्रिसेशन ज़्यादा हुआ है इसलिए 1 पॉइंट Nifty ने जीत लिया है 2 पॉइंट शेर ने जीता 3 पॉइंट शेर ने जीता आधी मैच में किसने ज्यादा रंग बनाए ये इंपोर्टन है लेकिन मैच कम्प्लेट होने पर स्क्या स्कॉर बोड है ये सबसे ज्यादा इंपोर्टन है ओवरल निफ्टी जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये शेर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले साथ सालों में चले हैं वैसा ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी वेलिव कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स दिपोसिट की होती तो आज उसकी वेलिव हो गई होती एवडी के 8% के मुकाबले निफ्टी ने कितने परसंटेज का रिटन दिया ये शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया तैंक यू